हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to my channel. मेरे एक सब्सक्राइबर कहें या व्यूअर कहें, उन्होंने कुछ समय पहले एक laundry का सेटअप उन्होंने लगाया है और वो लगाया उनको छः महीना हो गया और कहीं से उनको मेरी कोई वीडियो उनको मिली थी और उन्होंने कहा कि सर मैं वाइट कपड़े जैसा चाहता हूँ धुलना वैसा नहीं धुल पा रहा हूँ और कस्टमर एक बार कपड़े दे रहा है और दोबारा वो नहीं आ रहा है। तो मैंने कहा क्या दिक्कत आ रही है? तो उन्होंने कहा सर वाइट कपड़ों से जो स्टेन है वो निकलते नहीं है। वो कह रहे हैं कि मैं जिस तरीके से इससे अच्छा तो मैं घर में धुल लेता हूँ, आपको देने से क्या फ़ायदा। तो मैंने कहा कि आप प्रोसेस बताइए कि किस तरीके से आप कपड़े वॉश करते हैं कि फ़र्क नहीं आ रहा है, यानी कि laundry में और घर के धुलाई में फ़र्क डिफरेंस नहीं दिख रहा है। तो उन्होंने कहा जी मैं नॉर्मल सर्फ लाता हूँ और मशीन में डाल के धो लेता हूँ। मैंने कहा और क्या क्या यूज करते हैं? तो और कुछ भी नहीं यूज करता हूँ, सुखा के प्रेस करके दे देता हूँ। तो मुझे भी बड़ा आश्चर्य हुआ कि laundry अगर आप चला रहे हैं और छोटी-छोटी चीज़ें, बेसिक नॉलेज या बेसिक chemical की अगर आप नॉलेज नहीं इकट्ठा करेंगे तो किस तरीके से आप सर्वाइव कर पाएंगे। क्योंकि जिस तरीके से घर में भी खाना खाते हैं वही टेस्ट वही व्यवस्था आपको रेस्टोरेंट में मिलेगा, तो चेंज के लिए क्यों कोई क्यों जाएगा रेस्टोरेंट में जब घर जैसा ही वहाँ भी वातावरण मिले, वहाँ भी वही टेस्ट मिले। तो दोस्तों laundry में भी कपड़े आने का मतलब फ़र्क कस्टमर को दिखना चाहिए। दिखने का मतलब यह है कि ये लगना चाहिए कि ये कपड़े रियली चेंज है, इसमें बदलाव हुआ है laundry में देने की वजह से। तो फिर मैंने उनको पूछा कि क्या और आपके पास क्या क्या chemical है? अगर कोई chemical मेरे पास नहीं है, मैंने ऐसे ही पूछ लिया क्या bleaching powder या हाइपो यूज करते हैं, तो उन्होंने कहा ये क्या होता है। तो बताओ दोस्तों, ऐसे लोगों को भी laundry व्यवसाय खोलने में आ, संकोच नहीं होता है और वो laundry का व्यवसाय खोल लेते हैं और ये कहते हैं कि मेरी laundry तो चल नहीं रही है। मेरा मकसद उनको डी डिमोरलाइज नहीं करना है, मैं बस बता रहा हूँ कि पैसा आपका है, आप जहाँ चाहें वहाँ खर्च कर रही है, लेकिन थोड़ी सी अगर नॉलेज आप इकट्ठा किए बिना ही आप लगाते हैं तो हर किसी का पैसा मेहनत से आता है और जब वो डूब जाता है तो कष्ट होता है। और सबसे बड़ी बात है, एक स्टार्टअप या एक बिजनेस आपने किया, उसमें आप फेल हो गए तो आपका मनोबल गिर जाता है। आपका ही नहीं गिरता, आपसे जुड़े जितने लोग हैं वो सब लोग निराश हो जाते हैं। और अगली बार किसी तरीके से अगर आप हिम्मत करके दूसरा व्यवसाय करने की सोचते हैं तो आपसे पहले आपके घर वाले ही कहते हैं भाई छोड़ो, बिजनेस नहीं करना है, कहीं जाके कोई नौकरी ढूंढो, तुम्हारे बस का बिजनेस नहीं है। तो दोस्तों आइए, मैंने सोचा कि इसी टॉपिक पे थोड़ा बहुत चर्चा कर लिया जाए कि अगर आप laundry का व्यवसाय खोलते हैं तो आपको क्या-क्या chemical आपको रखना ही चाहिए या आपकी laundry में होना चाहिए, जिससे कि कपड़ों में कुछ भी दिक्कत हो, परेशानी हो, स्टेन हो, क्वालिटी इन्हेंस करना हो तो आप आसानी से कर पाएँ। तो सबसे पहला chemical जैसा मैंने बताया, अगर रूरल एरिया में है, विलेज एटमॉस्फेयर में है, शहर से आपका जो laundry है दूर है तो आपको हाइपो नहीं, आपको bleaching powder यूज करना चाहिए। क्यों यूज करना चाहिए, इसकी वीडियो मैंने पहले बना रखी है, आप उसको देख सकते हैं, उसमें डिटेल में जाएंगे फिर ये वीडियो लंबी हो जाएगी। तो bleaching powder, खारा सोडा, मीठा सोडा, टिनोपाल और रंग काट, ऑक्जेलिक दाना, आप इस सबको याद रखिए। ये बेसिक chemical है जो laundry में रखेंगे, आप इसको प्रयोग करेंगे तो नेचुरली क्वालिटी आपकी इन्हेंस होगी। उसके साथ अमोनिया, stain remover में स्टेन ऑफ रख सकते हैं, रस्ट रिमूवर रख सकते हैं, एमाइल रख सकते हैं, एसीटोन रख सकते हैं और D M F D methyl formamide use कर सकते हैं। डी मिथाइल formamide एक रंग के कपड़े दूसरे रंग से सिंथेटिक में काम करता है, लेकिन एमाइल के साथ अगर आप इसको मिला के किसी भी स्टेन पे लगाते हैं तो स्टेन भी निकालने की ये क्षमता रखता है। तो तकरीबन सात आठ chemical हैं, अगर आप उनको एक मार्केट शहर में जाके, आपके शहर आसपास जो शहर हो जहाँ chemical मिलता हो, भले ही थोड़ा दूर हो, लेकिन दोस्तों आप ये सारे chemical अपने laundry पर रखिए। यूज कैसे करना है वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी और उसको प्रयोग करिए और अपनी laundry के व्यवसाय को क्वालिटी वाइज बढ़िया बनाइए। जब तक क्वालिटी आप नहीं देंगे कस्टमर आपसे अटैच नहीं होगा। और सबसे दुख की बात यह होती है, एक कस्टमर आपकी laundry से सेटिस्फाई होके नहीं जाएगा तो अपने जानकारी में, अपने लोगों में अगर कहीं भी जानकारी होती है वो बोलेगा भाई वहाँ मत जाओ, उसको कुछ करने में नहीं आता, वो बस ऐसे ही धुल के दे देता है। क्योंकि फ़र्क दिखना चाहिए कि पहले इस्तेमाल करो उसके बाद फ़र्क दिखे तो laundry का नाम होता है, धीरे धीरे आपका ब्रांड बनता है। तो ये वीडियो बस इतना ही था। मैंने कहा कि ये बेसिक chemical आपको रखना चाहिए। एक बार फिर मैं रिवाइंड कर देता हूँ। bleaching powder, खारा सोडा, मीठा सोडा, ऑक्जेलिक दाना, अमोनिया, टिनोपाल, रस्ट रिमूवर, एमाइल, एसीटोन और रंग काट। इस ये बेसिक chemical है। और इसके साथ डिटर्जेंट तो आपको कोई भी आप सर्फ एक्टिव व्हील ले लो, घड़ी ले लो, और इसके साथ आप चाहो तो अपने हिसाब से खरा सोडा, मीठा सोडा थोड़ा बहुत ऐड करके आप अपना डिटर्जेंट भी बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये सारे chemical आप रखते हैं तो नेचुरली घर की धुलाई में और यहाँ की आपके laundry की धुलाई में फ़र्क दिखेगा। कब? जब इस chemical को अच्छे तरीके से आप प्रयोग करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए लाभदायक होगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन ज़रूर दबाइए और अपने जान पहचान के लोगों में शेयर करिए। मनोबल हमारा बढ़ता है तो अच्छे कंटेंट लाने का भी मन करता है। तो इसी तरह के यूजफुल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करिए और इस वीडियो को आपने पूरा देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। कोई शंका, कोई क्वेश्चन हो, कुछ जानकारी लेना हो तो कमेंट का बॉक्स खुला है, आप वहाँ पे कर सकते हैं। हाँ, लेकिन अच्छे तरीके से सब सवाल पूछेंगे तो जवाब देना अच्छा लगता है। जैसे लोग कहते हैं कि सर गुटखा का दाग कैसे हटाएं, तो आप ये भी बताइए वाइट कपड़ा है, रंगीन कपड़ा है, क्या है। हम बता दें कि नहीं आप bleaching powder यूज़ कर लो तो गुटखा का दाग हट जाएगा, और वो कॉटन कपड़ा कलर में है तो कलर भी फेड हो जाएगा ना, फिर आप कहोगे सर ने क्या बता दिया, ये तो कपड़ा ही ख़राब हो गया। तो जिम्मेदारी के साथ आप सवाल पूछेंगे तो मैं भी जिम्मेदारी के साथ उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।